देखिए, फोन बार बार कट जा रहा है और हमारे लिए मुश्किल है क्योंकि कुछ कुछ देर में जब गाड़ी तेज चलती है तो संपर्क कट जाता है। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर जो जोश यहाँ पर हम लोगों में देख रहे हैं वो अपने आप में ये तस्दीक करता है कि पीएम और उनकी लोकप्रियता का कोई यहाँ पर गुजरात में, अहमदाबाद में सानी नहीं है। देखिए ना, कई किलोमीटर का ये सफर, अभी भी सड़कों पर लोग मौजूद हैं, शाम का पहर है, बच्चे, महिलाएं सभी मौजूद हैं और वो सभी पीएम को एक झलक देखना चाहते हैं। रोहन गुप्ता जी, देखिए, हमने पहले भी आपको ये कह दिया था कि जिस खबर का आप हवाला दे रहे हैं वो फेक न्यूज है। इस तरह की बातों को टीवी पर ना करें तो बेहतर है, क्योंकि हमें बहुत बचना चाहिए जब बात पीएम की हो। आज पीएम का जो ये रोड शो है उस पर चर्चा करते हैं। आज सुबह से कई नेता कह रहे थे कि ये तो चुनाव जो मतदान है उसको प्रभावित करने के लिए रोड शो किया जा रहा है, लेकिन ये रोड शो की शुरुआत उसके बाद हुई है। तो ये एक बताता है कि गुजरात के लोगों के साथ जो पीएम का एक संपर्क है, जो उनकी लोकप्रियता है, वो आज सड़कों पर दिख रही है। वरना शाम के इस पहर में इतने लोग जो दिन से इंतजार कर रहे हैं वो यूं खड़े नहीं रहते, और ये कई किलोमीटर तक आप देख रहे हैं कि ये लोग दिखाई दे रहे हैं।
यात्रा में आती ना तो आपको सारे रिकॉर्ड जो खुशी आपको हो रही है शायद उससे दुगनी खुशी आपको होती। तो मैं आपको कहना चाहूंगा कि जब भी आज बड़े नेता रोड से गुजरते हैं या वो करते हैं तब दो लोगों का हुजूम होना स्वाभाविक है, पर आपकी खुशी जो मैं देख रहा हूं, मुझे लगता है कि अगर आप भारत जोड़ो यात्रा में जुड़ती तो आपको दुगुनी खुशी इससे मुझे और उससे।
एक बार हिमांशु इधर की तस्वीरें दिखाइए। ये देखिए, प्रधानमंत्री का काफिला आगे बढ़ता हुआ और लोगों का उत्साह देखता हुआ बन रहा है यहाँ पर, क्योंकि जबरदस्त जोश के साथ यहाँ पर लोग प्रधानमंत्री का इंतजार कर रहे हैं, अभिनंदन कर रहे हैं और लोग भी उन्हें, पीएम भी उन्हें मायूस नहीं कर रहे। लोगों के बीच से गुजरते हुए आगे बढ़ रहे हैं और पीएम का नहीं हो रहा है। आप रात के अंधेरे में भी देखेंगे तो प्रधानमंत्री लोगों का अभिनंदन स्वीकारते हुए आगे बढ़ रहे हैं। सड़क के दोनों तरफ लोग हाथों में मोबाइल लिए हुए उनकी तस्वीरें लेते हुए प्रधानमंत्री का ये रोड शो, जिसकी लाइव कवरेज एक्सक्लूसिव आप aaj tak पर देख रहे हैं, क्योंकि पीएम का ये काफिला और उसके ठीक आगे हमारी ये गाड़ी चल रही है। पीएम लगातार गुजरात की जनता के साथ, ये उनका स्टाइल है, नरेंद्र मोदी का एक स्टाइल है जिसमें वो लोगों के साथ संपर्क साधने के लिए इस तरह से जुड़ते हैं और उसी का एक नमूना आज आप देख रहे हैं अहमदाबाद की सड़कों पर। थोड़ी थोड़ी दूरी के बाद बड़ा हुजूम मौजूद रहता है। हम फिर एक चौराहे की तरफ बढ़ रहे हैं। तेजी से जब गाड़ी चलती है तो फोन भी कट जाता है, जैमर्स भी लगे हुए हैं, तो थोड़ा फोन में मुश्किल हो रही है, सबको मैं सुन नहीं पा रही हूँ। लेकिन इस लाइव कवरेज में हम आपको दिखा रहे हैं प्रधानमंत्री का ये बेहद सफल रोड शो, जिसमें एक बार देखिए फिर यहाँ पर लोगों का हुजूम पहुंच चुका है और लोग जबरदस्त उत्साह के साथ यहाँ पर पीएम का इंतजार कर रहे थे। और लोगों का ये उत्साह शाम के भी इस पहर में सभी pm modi को एक नजारा देख लेना चाहते हैं करीब से और उनकी फोटो, उनकी सेल्फ, उनकी तस्वीरें, उनका वीडियो बनाते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक कमेंट आपसे ले लेती हूँ विनोद जी, सबसे छोटा छोटा कमेंट बीच में जैसे ही कोई, ये देखिए दिवाली भी, पटाखे भी यहाँ पर फोड़े जा रहे हैं, प्रधानमंत्री का स्वागत यहाँ पर लोग कर रहे हैं। और जल्दी से विनोद जी एक कमेंट आपसे, क्योंकि ये एक न सिर्फ जोश कार्यकर्ताओं में बल्कि गुजरात की आम जनता के साथ जुड़ने का उनका तरीका है और इस तरीके के तहत वो संपर्क साध रहे हैं और सड़क के दोनों तरफ लोग मौजूद है। विनोद जी,
देखिए, पीएम की लोकप्रियता है, ये भाजपा की ताकत भी है और भाजपा के लिए चुनौती भी है। चुनौती इसलिए है कि भाजपा को इस लोकप्रियता को चुनाव नतीजों में भी बदलना होगा। आप याद कीजिए, 2002 में 127 सीटें, 2007 में 117 सीटें, 2012 में 115 सीटें और 2017 में 99 सीटें। तो पीएम तो लोकप्रिय हैं, पीएम की लोकप्रियता भी बरकरार है, बढ़ती जा रही है, लेकिन भाजपा की सीटें गुजरात में कम हुई अभी तक। तो क्या इस बार इस लोकप्रियता के साथ साथ भाजपा अपनी सीटें भी बढ़ा पाएगी? ये भाजपा के लिए बड़ी चुनौती है। और मुझे लगता है पीएम तो अपना काम कर रहे हैं, वो लोकप्रियता के साथ जनता के बीच जा रहे हैं, उनका कनेक्ट भी है। अब इसको राजनीतिक परिणाम में बदलना ही भाजपा की जिम्मेदारी है, संगठन की जिम्मेदारी है। अगर इसमें वो कामयाब होते हैं तब तो इसका लाभ है, और मान लीजिए पिछली बार संख्या कम हो गई या उतनी रही तो ये भाजपा के संगठन की कमजोरी समझ में आएगी। पीएम की लोकप्रियता पर किसी को संदेह नहीं है। इसीलिए मैं कहता हूं कि पीएम की लोकप्रियता भाजपा की ताकत भी है और भाजपा के लिए एक चुनौती भी है। एक जो बेंचमार्क, जो लोकप्रियता की लाइन प्रधानमंत्री जी ने खींची है, भाजपा की जिम्मेदारी है उसको बरकरार रख, क्या वो उसको रख पाएगी, ये एक बड़ा सवाल है।
उन्होंने बहुत अच्छी बात कही कि
हिमांशु जल्दी आओ।
संख्या में लोग कामकाज के बीच में प्रधानमंत्री की एक झलक पाने के लिए आए हैं। ये अपने आप में दिखाता है कि प्रधानमंत्री उनके लिए कितना महत्व रखते हैं या उनके प्रति।
सैयद जफर इस्लाम साहब, एक प्रतिक्रिया आपसे, प्रधानमंत्री की लोकप्रियता, क्योंकि आज आप देख रहे हैं जहां जहां पर उनका ये काफिला गुजर रहा है, शाम के इस पहर में भी एक उत्साह है उनको लेकर, और इसीलिए लोग यहाँ पर और लोगों की मौजूदगी ये साफ दिखाती हुई कि पीएम को लेकर किस तरह का उत्साह यहाँ पर लोगों के मन में है। सैयद जफर इस्लाम।
अंजना जी, देखिए अंजना जी बिल्कुल सही कह रही है। आज ऐसा मानो ऐसा लग रहा है कि पूरा शहर जो है आदरणीय प्रधानमंत्री जी के स्वागत के लिए, एक झलक देखने के लिए और रोड पर खड़े हैं, चाहे बुजुर्ग हो, बच्चे हो, बूढ़े हो, महिलाएं हैं, सभी लोग जो है उनको देखने के लिए जो एक उत्साह दिख रहा है उनमें, जो जोश दिख रहा है कि ऐसा लगता है जश्न का माहौल है, खुशियां है, खुशियों की लहर दिख रही है अहमदाबाद के सड़कों पे। जितना पूरा रूट है, आप जिधर से आंख उठाइए, जितना दूर तक उठाइए, मैं अभी से लोकेशन से आया हूँ इसलिए कह रहा हूँ, दूर दूर तक देखिए तो आपको सिर्फ जल सैलाब दिख रहा है। उससे समझ में आता है कि कितनी लोकप्रियता है आदरणीय प्रधानमंत्री जी के। ये इस बात को दर्शाता है कि प्रधानमंत्री जी ने जो बराबर स्वयं कहा है कि हम एक सेवक की तरह है, उन्होंने एक मुख्यमंत्री की तरह भी सेवा की और जब प्रधानमंत्री भी बने तब भी देश की सेवा की। जनता इस बात को पहचानती है कि सही सेवक, सही जो नेता, सही लीडर वही होता है जो जनता के बीच में रह के जनता के साथ उनकी दुख को बांटे, सुख को बांटे और जनता की लोकप्रियता को प्राप्त करे। आज इस बात का मिसाल है यहाँ पर अहमदाबाद की सड़कों पे कि उन्होंने इतने परिश्रम जो किए हैं लोगों के साथ जुड़ के, लोगों के साथ उनकी तकलीफों में जो जितना मेहनत की है लोगों के साथ जुड़ने के लिए, वो आज दिखता है।